बिस्मिल्लाइरोमाइरोहीम अस्सलाम अलेकूम आज मेलाई हूँ आपके लिए बहुत जाद मतितावते दिश तो यह इसके लिए दिश कौन सी है यह तो आपको वीडियो में पता चली गया होगा तो यह है गवार फली कीमा इसके लिए हम सबसे पहले ले ले लेंगे वन कप अजिए था तो इसमें इसके लिए टू मीडियम साइस की एंजिन सेट कर देंगे और इसको आपको प्यारा सब कलर ना जाए और अगर मेरे चैनल पे नहीं है तो मेरे चैनल को दूदर प्रश्राइब कर देगा बिला इनके बड़ें को प्रेस कर दिएगा और इसके बाद अी हमारे पर कीमा ले लिए है यहां पर फोश्वच ट२ मेहां ले लिया और यहां पर लेज से घमा है यहां पर तॉमैटवार पात इन बड़े बड़े टमैटो से और एक पाव यहां प्रम्न स्थी घरके लेगे एंगे फिर टीबल स writers अगर आप इसके जगा ग्रीन चीज भी आड़ करना चाहें तो लेकिन हम ने पर प्रॉश चीज एड़ करिया है तो इसके जाल कर दालेंगे अच्छा तो टेस्ट वैसा हम ने मैं वन टीबल स्पून मेरे में जाले लेकिन अप इसके अंदर सौल टीश भी जाल सकते हैं त्रम कोट लिया था और इसके बाद हम इसको याड़ कर देंगे तोसकी बहुत जग जालेंगे तो इसकी बहुत जाए्ठ के जिए Колीज़ के लिए तो तो इसको एट्स कर देंगे लिए घ्र जली ईसके जिख़ए मिहाई कर देंड ओख सब्सक्रथ ओना इसको एड़ कांपी क्यूंकि कीमा वारा जमा हुआ था आप आपको डिसे मेल्ट होना चाहिए जिसे हमें जल्दी को करना था मतलब खाने का टाइम वरा लिए जल्दी बना दिया लिए इसको तो अमने कीमा कोशिश कर रहेंगे यह आराम सॉफ्ट हो जाए इसके बाद हमने यहां पर वन ग्लास वाटर आप लिया है और इसको को अम झब तक इसको कवर कर देंगे जब तक हमारे कीमा भी हमारा जो मतलब आराम से शॉफ्ट होटाए है और जो मारे टुमाटोज और प्या अनियन से वह वह भी सॉफ्ट होटाए इसके बाद हमने यहां पर एक छोटी से कड़ाई ली दी इसके नहीं मेरा वाटर एड़ घर लिया था और उसके बाद यहां पर क्लस्टर बीम्ट होते हैं यानि गवार फली घ्वार फली ज़िए एड़ कर लिए और यह चोटे-चोटे साइजेश में कटी हुई थी तो इसको हम कर लेंगा आप चाहें तो बड़े साइजेश में पसंद करते हैं लेकिन हमें चोटे तरिफ्टे साइज इसमें जादा अची लगती है तो इसकी बाद हम इसको ड्रेइन कर लेंगे एक छनी के अंदर ताकि इसका पानी है जो स्मेल होती है जो निकल जाए तो इससा आप कर लिया करें क्यूंकि इस जो फ्लेवर और जादा अब कर लेंगे तो इसके बाद हम इसको देख लेंगे तो यह तक्रीमें टेन इसको अब तो इसको इसको बहुत जादा करने अब इसको भूनना है अच्छा यहाँ पर मेनने तो अगर आपको उसकी रैसी पीचाहिए तो मेरे चैनल पर आप जरूर देख सकते हैं तो गरम मसाले का यह है कि अगर आप स्टार्ट में दाल देंगे तो फिर आपकी में बलेक हो जाएगा अगर आप गवार फली दालने के फॉरन बाद दाल देंगे तो ठीक रहता है मतलब आपकी गवार फली का करड़ भी नहीं जाएगा क्योंकि गवार फली एक को एक बॉइल भी आए वह तो बहुत जली गल भी जाएगी और इसके जो फ्लेवर गरम मसाले का वह भी खतम नहीं ह नहीं हला लेन का बूस्टaken के सब्सक्राइब, तो अमका तुब पहुत बहुत जदेके सं को नहीं टो इसका पडहा जाता घर अपतागे तो अभधे से खाना से बहुत जादा बहुतभा चुछा फलीवर आयजाए तो ुषन्टेहों इस पुह को फंचिक अगे धोले और वेजिस तो मेरी बहुत जादा फीवरिट है और बहुत जादा मुए शौक से भी काती हूं बहुत मुझे पसंद है अचा यह जब तक हमने इसको भूनते जाना है जब तक कि अपना ऑईल ना छोड़ दे तो यह गवार फली अपना ऑईल छोड़ चुकी है और अभी मजीद अब इसको नहीं चोड़ रही है अभी तक हम भूने ही जा रही है तो तक रिवां इसको 10 मिट समी ने भूना है और इसकी बाद हम इसको डिशाओट कर लेंगे तो अपनी प्यार के बॉल में इसको डिशाओट कर लें आचा पर इसके प्लेट जरूर रख लिए करें अगर किसी कांच के बॉल में अगर सर्फ करने लगें तो इस तरह जरूर करें ताकि अगर करें आपको पता है कि कभी-कभी मतलब के टूट जाते हैं कटोरे वगर तो आपको कहीं नुकसान नहों जाए करेंगे तो आप कुछ से कोई नुकसान नहीं परिगा अगर आपको मेरी व